नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Netherlands की जॉब के बारे में। जी हां, Netherlands की जॉब के लिए कैसे अप्लाई करना है, कौन सी वेबसाइट से अप्लाई करना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। पहले मैंने जो है Netherlands की वीज़ा के वगैरह बारे में जो है एक वीडियो बनाई थी दोस्तों, जिसमें मैंने आपको बोला था कि अगर जॉब से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो एक नई वीडियो लेकर के आऊँगा, और वो वीडियो यही है दोस्तों। बहुत सारे लोगों ने जो है कमेंट सेक्शन में मेरे को लिखा कि सर बताइए ना अप्लाई करने का तरीका, बताइए ना, बताइए ना। तो आज आप देख सकते हैं मेरे पीछे मैं आपको ऑलरेडी वेबसाइट पर लेकर आ चुका हूँ दोस्तों, और इसी वेबसाइट पर आपको अलग अलग जॉब्स के बारे में बताऊंगा और आपको जो है कंपनी की वेबसाइट्स पर ले जाकर के अप्लाई करने का तरीका बताऊंगा। एंड तक बने रहिए। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं public engine. शुरुआत करते हैं वीडियो की दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं इस वेबसाइट का नाम है मॉन्स्टर बोर्ड। जी हाँ, मॉन्स्टर बोर्ड डॉट एन एल अगर आप गूगल पे टाइप करेंगे, जैसा कि यहाँ पर मैंने टाइप कर रखा है दोस्तों, आपके सामने ये वेबसाइट खुल जाएगी। आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। जैसे ही आप ये वेबसाइट पे पहुंचते हैं दोस्तों, सबसे पहले तो ये वेबसाइट डच लैंग्वेज में ओपन होगी, लेकिन आपको जो है गूगल ट्रांसलेट ऑन रखना है दोस्तों, तो वो अपने आप ऑटोमेटिकली हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगी या फिर इंग्लिश में ट्रांसलेट हो जाएगी दोस्तों। अभी ये वेबसाइट जो है इंग्लिश में ट्रांसलेट हो सकती है दोस्तों। अभी देखो, अभी यहाँ पर इंग्लिश में हुई नहीं है। यहाँ पर नीचे की तरफ आप देखोगे तो डच और इंग्लिश का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं इंग्लिश कर लूंगा तो यहाँ से जो है इंग्लिश हो जाएगी ये वेबसाइट। अभी देखो यहाँ पर ये वेबसाइट अंग्रेजी में कन्वर्ट हो चुकी है दोस्तों। यहाँ पर सारी की सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। Search results for most popular job vacancies in Netherlands, यहाँ पर मोस्ट पॉपुलर जॉब वैकेंसीज के बारे में बताया जा रहा है। आप इनमें से किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर अपने पसंद की जॉब भी सर्च कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। यहाँ देखिए लॉयर एम्प्लॉयर का जो है जॉब अवेलेबल है दोस्तों। उसके बाद बेटर एम्प्लॉय का जॉब अवेलेबल है। उसके बाद supervisor, back and front office employee, नीचे की तरफ आएंगे तो बीएसओ एम्प्लॉय की जॉब अवेलेबल है दोस्तों। कार फोटोग्राफर की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे security guard, policy adviser, administrative support, उसके बाद नीचे की तरफ असिस्टेंट अकाउंटेंट, और ऐसे ही आपको और भी जॉब्स देखने के लिए मिल जाएंगी दोस्तों। यहाँ पर जो है फिल्टर कर देते हैं हम लोग, फिल्टर करके जो है बाकी की जॉब्स भी देख सकते हैं। यहाँ पर all vacancy types, full time, part time, freelance, मतलब आप जिस भी टाइप की जॉब कैटेगरी में जॉब सर्च करना चाहते हैं वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, और अपने हिसाब की जॉब ढूंढ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। डेट अपलोडेड का ऑप्शन दिया जा रहा है दोस्तों। यहाँ पर कब डेट अपलोड होनी चाहिए, मतलब कब जो है जॉब पोस्ट की गई होनी चाहिए। आप पुरानी जॉब्स देखना चाहते हैं या फिर रिसेंट पोस्टेड जॉब्स देखने चाहते हैं दोस्तों, उस हिसाब से यहाँ पर वो सिलेक्ट कर सकते हैं आप। डिस्टेंस Netherlands में बताया जा रहा है, आप एक पर्टिकुलर लोकेशन की डिस्टेंस से जो है जॉब सिलेक्ट कर सकते हैं कि भैया इस लोकेशन के अगल बगल ही मेरे को जॉब चाहिए, और उसके हिसाब से जो है आप फिल्टर कर सकते हैं दोस्तों। बहुत सारी आपको जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी। मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप सर्च करना चाहते हैं तो ऊपर आपको सर्च बार भी देखने के लिए मिलेगा। सर्च बार पे जाइए, यहाँ पर आप जो है कीवर्ड्स वगैरह डाल सकते हैं। अगर वो जॉब अवेलेबल होगी इस वेबसाइट पे तो आपके सामने वो जॉब आ जाएगी। अगर जॉब अवेलेबल नहीं हुई, इस वेबसाइट पे नहीं सर्च हो रहा है दोस्तों, तो इसका मतलब ये नहीं है कि Netherlands में वो जॉब अवेलेबल नहीं है दोस्तों। इसका मतलब ये है कि एम्प्लॉयर ने इस वेबसाइट पे वो जॉब नहीं डाली है, तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है दोस्तों आपको, ठीक है। सपोज यहाँ पर डिश वॉशर की जॉब हमें सर्च करनी है, ठीक है। तो डिश वॉशर मैंने टाइप कर दिया है दोस्तों यहाँ पर। उसके बाद जो है मैं सर्च कर लूँगा। सर्च करने के बाद देख लेते हैं कि क्या हमारे सामने डिश वॉशर की जॉब आ रही है। नीचे की तरफ आएंगे, ये देख सकते हैं डच और इंग्लिश का फिर से हमारे पास ऑप्शन आया है। जब जब हम इस, आ, मतलब पेज को सर्च करेंगे दोस्तों तब तब जो है ये पेज ओपन होगा डच लैंग्वेज में, लेकिन उसको हम इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पर डिश वॉशर की जॉब आ चुकी है दोस्तों हमारे सामने, आप देख सकते हैं लूबा नाम की कंपनी के अंडर, रीपे नाम की कंपनी के अंडर, टेम्पो टीम नाम की एक कंपनी है उसके अंडर जॉब अवेलेबल है दोस्तों। डिश वॉशर की जॉब अवेलेबल है बहुत सारी, catering assistant, kitchen fitter, hospitality employee, lounge और वगैरह वगैरह की जॉब्स अवेलेबल है। कटिंग किचन एम्प्लॉय की जॉब अवेलेबल है दोस्तों। और इन जॉब्स के लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। नीचे आप देखोगे तो अप्लाई क्विकली का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप जॉब के बारे में ज़्यादा जानकारी पढ़ना चाहते हो तो आप जॉब पे क्लिक करो। जॉब पे क्लिक करने के बाद जो है जॉब डिस्क्रिप्शन वगैरह बताया जाएगा दोस्तों आपको कि इस जॉब के अंदर क्या क्या चीज़ें आपको करनी पड़ सकती है, स्किल्स क्या क्या मांगे जा रहे हैं, ये जॉब आपके लिए है या नहीं, एज अ फॉरेन वर्कर आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं दोस्तों, सारी की सारी जानकारी आपको इसी तरीके से मिल सकती है। यहाँ पर मैंने जॉब पे क्लिक किया है। जॉब पे क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे की तरफ आपको अप्लाई क्विकली का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मेरे पीछे जो है अप्लाई क्विकली का ऑप्शन छुप सकता है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर सारी की सारी जानकारी हमें जो है बताई जा रही है लिटरली, और हम जो है जानकारी वगैरह पढ़ने के बाद अप्लाई क्विकली वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं और फिर जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। जैसे ही हम अप्लाई क्विकली वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे हमारे सामने एक नया पेज ओपन होगा, ठीक है। यही आ, सारी चीज़ें जो हैं दोस्तों लोगों को परेशान करती हैं। ये जो नए नए पेजेस ओपन होते हैं, अलग अलग पेजेस पे जाना पड़ता है जॉब अप्लाई करने के लिए, सीवी अपलोड करना पड़ता है, एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ता है। इसी वजह से जो है लोग कंफ्यूज होकर के बोलते हैं कि सर मुझसे अप्लाई नहीं हो रहा है। लेकिन ये इतना भी मुश्किल नहीं है दोस्तों। अगर आप एक बार जॉब अप्लाई करते हो, दो बार जॉब अप्लाई करते हो, तो आपको आदत हो जाती है कि इसके बाद क्या हो सकता है, इसके बाद क्या करना पड़ता है, ठीक है। अगर वो करने लग गए ना दोस्तों आप, तो आपको किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, मेरे पास आने की भी जरूरत नहीं है। आप खुद से जॉब भी सर्च कर लोगे, खुद से अपने लिए जॉब अप्लाई भी कर लोगे और अपने पैसे भी बचा लोगे दोस्तों। थोड़ा सा मेहनत कर आ, मतलब करनी होगी आपको, थोड़ी सी मेहनत, और उसके बाद जो है आप Netherlands का visa हासिल कर सकते हो बिना किसी एजेंट के, और लाख रुपए के अंदर अंदर Netherlands पहुंच सकते हो दोस्तों। और अगर एम्प्लॉयर खर्चा उठा ले तो फ्री में भी पहुंच सकते हो, ठीक है। नया पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि भैया अकाउंट वगैरह क्रिएट कर सकते हो, ठीक है, और लॉगिन वगैरह करके जो है जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको ऐसा करना है तो कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जा रहा है don't have an account sign in, ठीक है। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो आप नया अकाउंट बना सकते हैं, और अकाउंट है तो आप जो है लॉगिन आईडी डाल करके जो है लॉगिन कर सकते हैं, और उसके बाद जो है आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए सीवी cover letter की जरूरत पड़ेगी दोस्तों आपको। सीवी cover letter आपके पास है, बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप जल्दी से जल्दी सीवी cover letter बना लीजिए। Netherlands के लिए यूरोपियन फॉर्मेट का सीवी cover letter जरूरी होगा दोस्तों, वो आप यूरोपा डॉट ई यू की वेबसाइट पर जाकर के बना सकते हैं। और अगर नहीं बना पा रहे हैं, अगर आपके पास समय नहीं है या फिर आपको समझ नहीं आ रहा है दोस्तों, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर। बहुत आसानी से आपको सीवी cover letter मिल जाएगा दोस्तों आपका।
यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया अकाउंट क्रिएट करके जॉब जॉब अप्लाई करना होगा आपको। अब अगर आप दूसरी जॉब के लिए अप्लाई करेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि सेम प्रोसेस हर जॉब का है, कंपनी कंपनी के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर यहाँ पर अप्लाई क्विकली का ऑप्शन दिया जा रहा है तो इसका मतलब है आपको अकाउंट क्रिएट करके अप्लाई करना है। अगर आप अप्लाई क्विकली का ऑप्शन नहीं है दोस्तों तो आप जो है यहाँ से कंपनी की वेबसाइट पे जा सकते हैं। मतलब जिस भी कंपनी ने इस वेबसाइट पे जॉब पोस्ट की होगी, सपोज मैं एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ कि गूगल नाम की कंपनी जो है इस वेबसाइट पे मॉन्स्टर बोर्ड पे जॉब पोस्ट किया कि मेरे को जो है एक आईटी ऑफिसर की जॉब मतलब आ, बंदा चाहिए, आईटी ऑफिसर का बंदा चाहिए या फिर क्लीनर चाहिए। तो अगर आप क्लीनर की जॉब के लिए यहाँ से अप्लाई करोगे तो आप गूगल की वेबसाइट पे भेज दिया जाओगे, वहां से जाके अप्लाई करो। तो ये भी होता है दोस्तों, थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस पे भी आपको भेजा जाता है, थर्ड पार्टी वेबसाइट्स पे भी आपको भेजा जाता है। उन सारी चीज़ों को समझने का जो है आपके पास थोड़ा सा मतलब तजुर्बा होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप हमारी वीडियोस देख देख कर सीख सकते हैं, और हमारी वीडियोस देख करके नहीं समझ में आ रहा है दोस्तों तो मैं बस आपको इतना ही बोलूंगा कि कर करके सीखना पड़ेगा, ठीक है। अगर नहीं करना चाहते हो, बिल्कुल आलस में डूबे हुए हो दोस्तों, तो कुछ नहीं हो सकता। फिर तो एजेंट को पैसा दे दो, दस लाख रुपए डुबा दो अपने, उसके उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते। मैं अपनी हर वीडियो में यही बताता हूं कि किस तरीके से आप अपने पैसे बचा सकते हो, अपने आप किस तरीके से जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करना चाहते हो खुद से तो ये तरीका आपको फॉलो करना है दोस्तों। आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा। इसी तरीके से आप ड्राइवर की जॉब्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। इसी तरीके से जो है दोस्तों आप यहाँ पर अलग अलग टाइप की जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। हर सेक्टर की जॉब अवेलेबल है ऑलमोस्ट Netherlands में, ठीक है। उन जॉब्स के लिए अप्लाई कीजिए, जल्दी से जल्दी सिलेक्ट हो जाइए दोस्तों, ताकि आपको भी वीजा मिल सके Netherlands का। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मैं हूं सौरभ और आप देख रहे थे public engine. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।